हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों आज इस टॉपिक दोस्तों आज इस वीडियो में बताने वाले हैं कि engine kaise work karata hai. यकीन मानिए आपको ऐसी तरीके से बताऊंगा कि आपने ना तो कभी ऐसी वीडियो देखी होगी, ना तो कभी इस तरह से आपने समझा होगा। देसी और 3d animation से मैं आपको दिखाऊंगा कि इंजन वर्क कैसे करता है। तो ज़्यादा समय ना गंवाते हुए आइए सीधा वीडियो पे चलते हैं और आपको दिखाता हूं कि वर्क कैसे करता है और उसको अच्छी तरह समझिएगा। वीडियो पूरी देखिएगा, आपको बहुत अच्छी तरह से समझ आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। हम आपके तरह आपके लिए इसी तरह पर डे वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये होती है इंजेक्शन जो हम लोग को लगती है बुखार उखार होने पे। इसी पे आपको सारी इंजन की वर्किंग मैं समझा दूंगा कैसे वर्क करती है, आपको बहुत इजीली तरीके से समझ आएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको बताते हैं। ये देखिए, ये हो गई कनेक्टिंग रॉड जो क्रैंक से कनेक्ट होके आती है, ऐसे क्रैंक से जो कनेक्ट होती है ऊपर नीचे ऊपर नीचे होती है। ये हो गया पिस्टन, ठीक। और ये हो गया हमारा सिलेंडर जिसके अंदर पिस्टन वर्क करता है, आगे पीछे होता है, ठीक है। और ये हमने होल कर रखा है इधर, ये और ये, ये दोनों हो गया हमारा इन, इनलेट और आउट, एग्जॉस्ट, इनलेट वाला और एग्जॉस्ट वाला, ये वाला हो गया, ठीक है। इससे कोई मतलब नहीं है, ये तो मान लीजिए इसे दिया रहता है जिसको हम बंद कर लेंगे। ये इनलेट हो गया, एग्जॉस्ट हो गया। अब ये किस तरह वर्क करता है, कैसे कब खुलता है, कब बंद होता है, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, जैसे इसको पुश किए, इसको नीचे किए, पुश किए, नीचे किए, कोई लोड नहीं पड़ रही इस पर। क्यों नहीं पड़ रही है? क्योंकि इसके दोनों वाल्व खुले हुए हैं, ठीक है, ये बंद नहीं है। अगर इन दोनों को बंद करके, ऐसे बंद करके अगर इसे धक्का मारे तो देखिए कितना कंप्रेसर लगा रही है, बैक कंप्रेसर है। ऐसा क्यों होता है? आपने देखा होगा कभी-कभी कि कंप्रेसर लीक हो जाती है तो हमारी किक धीरे से नीचे चली जाती है। ऐसा क्यों होता है? तो एक और हमने इंजेक्शन लिया, उस पर दिखा रहे, इसमें कोई होल नहीं है, सिर्फ एक ही है। अब देखिए होल खुला है, कितनी आराम से चली जा रही है, ठीक है, कितनी आराम से। अब जैसे इसको बंद करके इसको खींचे, देखिए अपने आप चली जा रही है। ये अंदर बंद है और इसको खींच रहे हैं, देखिए ये क्या है, फुल कंप्रेसर पे आ जा रही है, ठीक है। और इसको हटा दिए, इसको खींचेंगे इजली और इजली बंद हो जा रही है। ऐसा कब होता है, जब हम किक मारते हैं उस किक नीचे गिर जाती है तो हमें अच्छी तरह पता चल जाता है कि इसका कंप्रेसर लीक है, इसमें कंप्रेसर बन नहीं पा रहा है, ठीक है।
तो इस तरह हम जान जाते हैं। तो सेम प्रोसेस अंदर यही सिस्टम होती है। जब ये दोनों वाल जो ये दोनों वाल हैं, ये जब ये दोनों वाल बंद रहते हैं उस समय हमारी किक टाइट लगती है। आपने ऐसा सिचुएशन भी कभी कभी पाया होगा कि आप किक पे पैर रखते हैं, धीरे धीरे जाके एक जगह टाइट हो जाती है। उस सिचुएशन में क्या होता है, हमारी दोनों वालें बंद हो जाती हैं, उस समय किक टाइट होती है। और जैसे ज़ोर से किक मारते हैं तुरंत पिस्टन वर्किंग में आ जाता है और वह एक वाल खुल के उसमें ब्लास्टिंग होके पावर पावर बना लेता है, तो हमारी बाइक स्टार्ट हो जाती है। और जिस कंडीशन में हमारी वाल लीक होती है तो उस कंडीशन में यही हाल होती है, बस ऐसे किक मारे नीचे आ गई, फिर उस अंदर की फिर किक मारे, बस ऐसी तरह होती रहती है, ठीक है। तो ये दिक्कत होती है। अब हम बात करते हैं कि कब इनलेट खुलता है, कब एग्जॉस्ट खुलता है और कब स्पार्किंग होती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा। तो देखिए ध्यान से, ये हो गया एग्जॉस्ट वाल, ये हो गया इनलेट वाल, ठीक है, और ये हो गई हमारी प्लग। ध्यान से समझिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। यकीन मानिए ऐसी वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे कोई नहीं दिखाया होगा इतनी Desi jugad से, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, देखिए जैसे इसको नीचे किए, क्या आ रही है, ये सेक्शन हो रही है, इस तरह बंद है। ध्यान से समझिएगा, एक ही बार सिर्फ समझा पाएंगे हम इस पर, ध्यान से समझिएगा। ये नीचे आ रही है, नीचे आ रही है, नीचे आ रही है, धीरे धीरे देखिए ये क्या कर रही है, सेक्शन कर रही है। अब सेक्शन क्यों कर रही है, सेक्शन करने का मतलब ये हो गया कि उसको खींच रही है। एयर और जो पेट्रोल का मिक्सर होता है, carburetor जो बन के आता है, जब इधर से खींचती है तो एयर और फ्यूल का मिक्सर सीधा चैम्बर में ही आते हैं। मैंने आपको carburetor वाले वीडियो में बताया था ना कि आखिर में carburetor की जो पेट्रोल होती है वो इंजन में ही क्यों आती, क्यों नहीं पेट्रोल उसके तरफ चली जाती है, एयर फिल्टर की तरफ क्यों नहीं चली जाती है, क्यों नहीं इतने पाइप लगे उसके रास्ते बाहर निकल जाती है। ये सारी चीज़ें मैं आपको उस वीडियो में बताया था ना। तो अगर वो वीडियो नहीं देखेंगे तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। और यही रीज़न होता है कि वो बाहर नहीं जाती, सिर्फ इसमें ही आती है। जैसे इसको हम ऐसे नचाते हैं तो क्रैंक से, हमारी क्रैंक से टाइमिंग चैन कनेक्ट होती है। तो जैसे क्रैंक की रॉड नीचे जाती है, क्रैंक भी मूव करती है, उसके साथ टाइमिंग चैन भी मूव करती है। और टाइमिंग चैन मूव करने के साथ ये वाला जो इनलेट वाल होती है, जैसे नीचे इसको खींचते हैं, पिस्टन नीचे जाती है, इनलेट वाल खुलने लगती है, ठीक है। अब फिर उसके बाद से पिस्टन अब क्या होती है, जैसे ऊपर जाती है इनलेट वाल बंद होने लगती है, इनलेट वाल जाते जाते यहाँ पे बंद हो जाती है, ठीक है। अब इनलेट वाल बंद होने के बाद अब इस सब मैं समझाता हूँ, इसमें समझिए, इसमें दोनों वाले बंद हो गई हैं। पहले इनलेट वाल खुलती है, जब सेक्शन हो जाती है, एयर पेट्रोल को खींच लेती है, उसके बाद से इनलेट वाल बंद होती है। इनलेट वाल बंद होने के बाद ये स्थिति आती है अंदर, देखिए ये स्थिति आती है, ठीक है, ऐसे जाती है। आप सोचिए इतनी प्रेशर पे जा रही है तो इसके अंदर जो फ्यूल और मिक्सचर होगा उसको क्या करेगी, ये उसको हीट करेगी। इतनी ज़्यादा हीट करती है, इतना तक आने के बाद जैसे इस पे आती है ये पूरी कंप्रेस हो जाती है। इसको कहते हैं, पहले सेक्शन होती है उसको से कंप्रेशन होती है। पहले सेक्शन मतलब खींच लिए उसको से इसको दबाव डालती है, कंप्रेस करती है। कंप्रेस करने के बाद जो एयर और फ्यूल की मिक्सचर होती है यहाँ पे आके इकट्ठी हो जाती है। और वो इतनी ज़्यादा हाई टेम्परेचर हो जाती है, उसको एक छोटी सी चिंगारी उसको ब्लास्ट कराने के लिए बहुत काफ़ी होती है। यहाँ पर जैसे आती है, ये जो पलक लगी होती है ये तुरंत उस पर स्पार्किंग कर देती है, ठीक है। ये जो ऊपर जाती है तो हमें वो क्या बोलते हैं, मैग्नेट्स पे की साइड से, मैग्नेट के साइड पे जो लगे होते हैं पिकअप कॉयल, वो तुरंत सीडीआई को नोटिस देती है कि भाई पिस्टन टॉप पे हो गया, ब्लास्ट ब्लास्ट स्पार्क कराना ज़रूरी है। तो तुरंत इसको सिग्नल देती है, स्पार्क कराती स्पार्क कराते ही खूब बहुत तेज़ी से पिस्टन नीचे जाती है, खूब तेज़ी से। ये क्या हो गया, पावर हमें मिल गया, पिस्टन नीचे गई। फिर इनर्शिया बल के कारण पिस्टन फिर ऊपर आती है। ऊपर आने के बाद जब ये नीचे जाती है उस समय हमारी दोनों वाले बंद रहती है, ठीक है। ये हो गया हमारी पावर, ठीक है। अब फिर जब ये ऊपर आने लगती है तो हमारी ये एग्जॉस्ट साइड की जो वाल है वो खुलने लगती है। जैसे आई वाल पूरी खुल चुकी होती है, गैस बाहर निकल गई, फिर वाल बंद हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह क्या होती है, जो हमारी एग्जॉस्ट साइड की जो वाल खुलती है तो हमारी धुआं जो गैसेज होती है, हार्मफुल गैसेज, वो बाहर निकल जाती है, ठीक है। तो इस तरह हमारी सारी इंजन वर्क करती है। <clears throat> अब देखिए, अब इस समय दोनों वाल बंद है, इसको उंगली से दबा लिए, ये भी जो छेदा है इसको होल को बंद कर लिए। अब इसको खींचेंगे, छोड़ेंगे, देखिए अपने आप चली जा रही है। देखिए ये यहाँ से समझ आएगा आप, देखिए आवाज़ भी सुन रहे हैं कितनी कंप्रेस करके ऊपर जा रही है। ये हो गया कंप्रेशन, ठीक है। अगर ये वाल खोल दिए तो समझ लीजिए इनलेट साइड का वाल खुला, आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, इनलेट साइड का वाल खुला है, एग्जॉस्ट साइड का वाल बंद है, ठीक है। मान लीजिए आप इनलेट साइड का वाल खुला है तो इनलेट में खुलेगा तो क्या करेगा, इसे खींच रही है, कंप्रेस कर रही है। अब इस पर देखिए हम उंगली रख रहे हैं तो कंप्रे अब उंगली रख रही है, देखिए कैसे कंप्रेस होती है, देखिए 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 अपने आप वहाँ चली जा रही है। देखिए पिस्टन कहाँ चली जा रही है, देखिए यहाँ नीचे खींचे अपने आप पिस्टन ऊपर चली जा रही है, ठीक है। ये हो गया कंप्रेस कर रही है, हवा को अंदर खींच रही है। जब हवा खींचेगी तो पेट्रोल भी मिक्सिंग होकर अंदर आएगा, ठीक है। अब उसके बाद से जब यह खींच ली, अब क्या होगा, ये ये जो इनलेट वाल खुली थी ये बंद हो गई। अभी तो सिर्फ इनलेट वाली खुली थी ना, वो बंद हो गई। अब इनलेट वाल बंद होने के बाद अब ये कंप्रेस करती है, इसको देखिए कितना कितना पावर लग रही है इसको, देखिए अंदर नहीं जा पा रही है, देखिए कंप्रेस हो रही है, ठीक है। तो इस तरह कंप्रेस होती है, जैसे ही कंप्रेस होकर पूरी हवा गर्म हो जाती है, हवा और पेट्रोल की जो मिक्स इतनी ज़्यादा हीट हो जाती है, इतनी ज़्यादा कंप्रेसर पे आ जाती है कि उसको छोटी सी चिंगारी भी ब्लास्ट कराने के लिए बहुत काफ़ी होता है। जैसे चिंगारी इसमें लगती है, जैसे स्पार्किंग प्लस स्पार्क होती है, तो इसमें इतना पर आती है, जैसे स्पार्क होती है इतनी हाई प्रेशर पे पिस्टन नीचे जाती है। पिस्टन नीचे जाने के बाद इसमें पावर बन जाता है, पावर बनने के बाद गाड़ी मूवमेंट करना शुरू कर देती है। फिर जैसे ऊपर जाती है तो हवा बाहर निकल जाती है, गैस जो हार्मफुल होती है एग्जॉस्ट खुल के ऊपर जाती है तो एग्जॉस्ट वाल खुल जाती है और हवा निकल जाती है, फिर बंद हो जाती है। फिर एक खींचती है, फिर वाल खुल जाती है। अब ये प्रक्रिया लगातार होती रहती है। ये प्रक्रिया चार बार में होती है, सेक्शन, कंप्रेशन, पावर, एग्जॉस्ट। इसलिए इसको फोर स्ट्रोक की बाइक कहते हैं। जिस जिस बाइक में चार प्रक्रिया होती है उसे फोर स्ट्रोक कहते हैं। टू स्ट्रोक में क्या होता है, सेक्शन होती है और उसी के साथ कंप्रेस कंप सॉरी सेक्शन के साथ कंप्रेशन भी हो जाती है और पावर के साथ एग्जॉस्ट भी हो जाती है। दो ही होता है, दो ही स्ट्रोक होता है, ठीक है। उसमें आप देखेंगे वाल की पेट्रोल ले रही है, धुआं निकाल रही है, पेट्रोल ले रही है, धुआं निकाल, उसी बीच में सेक्शन और कंप्रेशन दोनों कर लेती है वो, ठीक है। तो इस तरह आपने समझ गया। अब मैं आपको 3d animation के माध्यम से इस वीडियो को और अच्छी तरह से आपको समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो आप आगे देखिए 3d वीडियो इसकी। जैसा कि हमने पहले बताया था, ये क्या कर रही है, पिस्टन नीचे आ रही है, यानी कि एयर और फ्यूल के मिक्सर को खींच रही है, सेक्शन कर रही है। इस समय इनलेट वाल खुल चुका है। अब देखिए इनलेट वाल तब तक खुला रहेगा जब तक पूरी सेक्शन इसकी पूरी होना हो जाए। अब सेक्शन इसकी पूरी होती, देखिए वाल बंद हो गई। अब फिर इसको कंप्रेस कर रहा है, देखिए कंप्रेस कर रहा है पूरी, दोनों वाल बंद है इस समय, इनटेक और एग्जॉस्ट दोनों वाल बंद है और इसमें पूरी तरह से कंप्रेशन हो रही है। कंप्रेसर होने के बाद पूरी मतलब हीट उसकी जो अंदर जो देखिए अब इसका से स्पार्क हो गया। स्पार्क होने के बाद जो उसमें पेट्रोल और फ्यूल का मिक्सर था वो ब्लास्ट हो गया और इसमें पावर पावर उत्पन्न हो गया। अब क्या करें, उसको नीचे धक्का मारी, पिस्टन नीचे जा रही है, ठीक है। अब इसको ऐसे देखिए एग्जॉस्ट वाला वाल खुल गया और जो धुआं थी वो बाहर निकल गई। इस तरह आपने 3d वीडियो की तरफ से एकदम 3d animation से पूरी अच्छी तरह देख लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी।